नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं class tenth Maharashtra state board chapter number one linear equation in two variables. अब जबकि टेंथ क्लास के स्टेट बोर्ड के एग्ज़ाम्स नज़दीक आ रहे हैं तो अब इस सीरीज़ में हम सभी चैप्टर्स का जो शॉर्ट नोट्स टाइप होता है उस तरीके से हम शॉर्ट जो है वो शॉर्ट में हर चैप्टर को एक्सप्लेन करेंगे। तो हर चैप्टर के क्वेश्चंस और बेसिक कंसेप्ट को हम इस सीरीज़ में कवर करेंगे। तो अभी देखिए यहाँ पे जो फर्स्ट चैप्टर आता है वो आता है linear equation in two variables. तो इसमें सबसे पहले पॉइंट आता है कि linear equation in two variables होते क्या हैं। तो linear equation in two variable का general format a x plus b y plus c equal to zero ये होगा। अब जबकि a x plus b y plus c equal to zero, यहाँ पे ए बी सी जो हैं वो कॉन्स्टेंट्स होंगे और एक्स और वाई की जगह पे वेरिएबल्स होंगे। X and y are variables और ए बी सी होंगे कॉन्स्टेंट्स। तो अब अभी अगर हम एक एग्जांपल ले लेते हैं कि three x minus four y plus twelve is equal to zero, यहाँ पे जो एग्जांपल दिया है, और इन दोनों को अगर हम कंपेयर करते हैं तो एक्स का कोएफिशिएंट यहाँ पे ए है और यहाँ पे थ्री है, तो ए की वैल्यू थ्री हो जाएगी, बी की जो वैल्यू है वो y का कोएफिशिएंट है वो माइनस फोर होगी और c की जो वैल्यू है वो ट्वेल्व होगी, तो c is equal to twelve. तो a is equal to three, b is equal to minus four और c is equal to twelve. अब ये लीनियर क्यों कहलाता है? क्योंकि यहाँ पे जो वेरिएबल्स हैं x और y, इन दोनों का हाईएस्ट पावर वन अगर होगा तो ये इक्वेशन लीनियर इक्वेशन कहलाएगा। अगर सपोज वेरिएबल का हाईएस्ट पावर टू होता है तो वो क्वाड्रेटिक इक्वेशन होता है। तो लीनियर इसलिए इसे कहा जाता है क्योंकि दोनों वेरिएबल्स का जो हाईएस्ट पावर है यहाँ पे वन और यहाँ पे भी वन होता है, इसलिए ये linear equation in two variables, दो वेरिएबल है और ये लीनियर है। तो अभी नेक्स्ट जो एक टेबल आपको दिख रहा है यहाँ पे, इस टेबल को हम यहाँ पे देखेंगे कि इस टेबल में आ, हमें यहाँ पे दिया गया है कि इक्वेशंस यहाँ पे दिए हैं और is the equation a linear equation in two variable, ऐसा क्वेश्चन दिया है। तो यहाँ पे देखिए four m plus three n equal to twelve, तो एम का पावर यहाँ पे वन है, एन का भी वन है, तो yes it is a linear equation in two variables. अब यहाँ पे देखिए थ्री एक्स स्क्वायर दिया है तो ये क्वाड्रेटिक हुआ इक्वेशन, तो no it is not a linear equation in two variable, ये लीनियर नहीं है, टू वेरिएबल्स तो है लेकिन लीनियर नहीं है, तो इसलिए ये लीनियर इक्वेशन टू वेरिएबल्स नहीं होगा। अब यहाँ पे देखिए एक्स और वाई दोनों का भी पावर वन है, तो यस ये linear equation in two variables है। अब अगला देखिए zero x plus six y minus three is equal to zero. अब एक्स का जो कोएफिशिएंट अगर जीरो हुआ तो ये पूरा टर्म जीरो हो जाएगा और एक्स कैंसिल हो जाएगा यहाँ से, तो ये इक्वेशन इन वन वेरिएबल ही हो जाएगा, तो ये linear equation in two variables नहीं है। अब यहाँ पे देखिए zero point three x zero zero y, तो वाई यहाँ से भी कैंसिल हो जाएगा, तो ये भी linear equation in two variables नहीं है। अब जबकि वेरिएबल्स यहाँ पे देखो डिनोमिनेटर में दिए गए हैं, तो अगर ये न्यूमरेटर में हम लेते हैं तो इनका जो पावर है वो निगेटिव हो जाएगा, एक्स माइनस वन हो जाएगा और वाई भी यहाँ पे माइनस वन हो जाएगा, तो ये भी linear equation in two variables नहीं होगा। अब यहाँ पे देखिए एक्स इंटू वाई, अगर कहीं दो वेरिएबल्स का मल्टीप्लिकेशन हुआ है तो इनके पावर के एडिशन करके हमें इनकी डिग्री लेनी है। पावर टू यहाँ पे वन, तो हाईएस्ट पावर टू है, तो इस इक्वेशन में हर एक टर्म का जो वेरिएबल होता है, हर एक टर्म में उन सभी वेरिएबल्स की एडिशन, उस टर्म में जितने भी वेरिएबल होते हैं उनके पावर की एडिशन हाईएस्ट वन ही होनी चाहिए, तो ही ये लीनियर होगा। तो ये भी इक्वेशन यहाँ पे लीनियर इक्वेशन नहीं है। तो इस तरीके से आपने देखा कि लीनियर इक्वेशन है या नहीं, कैसे पहचानना है, ये हमें समझ में आ गया। अब देखिए linear simultaneous linear equation in two variables. अब साइमल्टेनियस लीनियर इक्वेशंस क्या होते हैं, देखिए कि अगर एक ही लीनियर इक्वेशन हमने लिया, suppose x plus y is equal to two, तो इसके इनफाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशन होते हैं। जैसे कि सपोज हम x की वैल्यू जीरो ले लेते हैं, तो यहाँ पे zero plus y is equal to two, तो y is equal to यहाँ पे टू मिल जाएगा। तो एक तो सॉल्यूशन हुआ जीरो कॉमा टू। अब दूसरा सॉल्यूशन होगा x की वैल्यू अगर हम वन सब्स्टिट्यूट करेंगे तो y is equal to one plus y, is equal to two तो वन राइट साइड में माइनस हो जाएगा तो y is equal to two minus one one तो y की वैल्यू वन होगी तो दूसरा सॉल्यूशन वन कॉमा वन। तो ऐसे एक ही जब linear equation in two variable होता है तो उसकी इनफाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशन हम ले सकते हैं। जैसे कि x की वैल्यू सब्स्टिट्यूट करो तो करस्पॉन्डिंग हमें y की वैल्यू मिल जाएगी। अगर x हम थ्री ले लेते हैं तो y minus one हो जाएगा। तो इस तरीके से हमें इनफाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशन मिल जाते हैं। अब क्वेश्चन आता है, सवाल आता है कि दो लीनियर इक्वेशन अगर इन टू वेरिएबल्स आते हैं तो यहाँ पे थ्री कंडीशंस बन जाती हैं। तीन कंडीशंस कौन सी बन जाती है अभी हम यहाँ पे देखेंगे। अगर हमें two linear equation in two variables दिए जाते हैं कि suppose a one x plus b one y plus c one equal to zero, a two x plus b two y plus c two equal to zero. तो अगर यहाँ पे a one upon a two not equal to b one upon b two अगर ये हुआ तो यहाँ पे हमें यूनिक सॉल्यूशन मिल जाता है। और जब हम इन दोनों इक्वेशंस का ग्राफ ड्रॉ करते हैं तो ग्राफ जो हमें मिलेगा वो दो लाइंस का इंटरसेक्टिंग लाइंस का ग्राफ मिल जाता है। ये एक्स एक्सिस और ये वाई एक्सिस। तो यहाँ पे ग्राफ मिलेगा इंटरसेक्टिंग लाइंस का। और जहाँ पे हमें सॉल्यूशन मिल रहा है तो वो कंसिस्टेंट इक्वेशंस होते हैं, तो इन्हें हम कहेंगे कंसिस्टेंट इक्वेशंस। अब ये तो हुई फर्स्ट कंडीशन। अब सेकंड कंडीशन ये आती है कि अगर ये दोनों रेशोज इक्वल हुए कि suppose a one upon a two is equal to b one upon b two, तो तीसरा जो रेशो है अगर c one upon c two इस रेशो को इक्वल नहीं है तो हमें सॉल्यूशन मिलेगा ही नहीं, नो सॉल्यूशन होगा इस वक्त। और जब हम यहाँ पे दो लाइंस का ग्राफ ड्रॉ करेंगे तो यहाँ पे हमें पैरेलल लाइंस मिल जाती हैं, तो ग्राफ यहाँ पे मिलेगा पैरेलल लाइंस का। और जबकि सॉल्यूशन नहीं है तो ये इक्वेशंस यहाँ पे इनकंसिस्टेंट हो जाएंगे।
इनकंसिस्टेंट इक्वेशंस ये कहलाएँगे। अब तीसरी कंडीशन आती है जहाँ पे तीनों रेशियोज इक्वल हो जाते हैं, A one upon A two equal to B one upon B two equal to C one upon C two. तो यहाँ पे हमें इनफाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशन मिल जाते हैं, इनफाइनाइट सॉल्यूशन। ग्राफ ड्रॉ करते हैं तो यहाँ पे एक ही लाइन पे दोनों लाइंस का ग्राफ हमें मिल जाएगा। तो यहाँ पे कोइंसिडेंट लाइंस का ग्राफ हमें मिल जाएगा, कोइंसिडेंट लाइंस का ग्राफ मिलेगा। और जबकि यहाँ पे इनफाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशंस है तो ये कंसिस्टेंट इक्वेशंस हो जाएँगे, कंसिस्टेंट इक्वेशंस। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। अगले वीडियो में हम इन सबको सॉल्व करने के तरीके और जो भी क्वेश्चंस है, कुछ क्वेश्चंस हम सॉल्व करेंगे जिससे कि आपका रिवीजन हो जाए। Thank you.